संपर्क कट रहा है। जी शशि कुमार मंडल जी बोलिए।
जी सर।
एक मिनट संजीत भाई थोड़ा रुकिए। शशि कुमार मंडल जी बोलते हैं, फिर रेहाना खातून, फिर मिस्टर राकेश सचान हैं, शोभान खान हैं और नवल किशोर जी हैं, सोहन सिंह जी हैं। शशि मंडल जी बोलिए।
जी <clears throat> नमस्कार आशुतोष जी, आपको पहले तो आप इस दौर में जब कोई भी मीडिया इतनी बड़ी क्राइम को इतना बड़ा जो आज मतलब एक तरह से जो स्कैम हुआ है Sahara का, उसको कोई भी मीडिया नहीं दिखा रही है, और आप ऐसे समय में जमाकर्ताओं के लिए, एजेंटों के लिए उनकी आवाज बन करके आज मुखरता के साथ रख रहे हैं इस पटल पर, इसके लिए आपको धन्यवाद। और जो मोदी जी कह रहे थे अभी जी, उसकी उसकी बातें सौ फीसदी सच है। उस और मैं एक निवेशक हूँ, इसकी सच्चाई ये है कि इसकी कंपनी में जब कोई निवेश करने के लिए जाता था, आप सीधे मतलब से इसको समझिए कि जब इसका एम्बार्गो लगा हुआ था या Sahara और सेबी का विवाद चल रहा था, तो जो कस्टमर उसके यहाँ जाते थे पैसा डिपॉजिट करने के लिए उसके एजेंट, तो एजेंटों को वो कभी नहीं बताया या जमाकर्ता को उसने कभी नहीं बताया कि आप जो अभी पैसा निवेश करने के लिए जिनको जमाकर्ता को लाए हैं, उनका अगर निवेश हो जाता है साल भर के लिए, अठारह महीने के लिए या चौबीस महीने के लिए, तो अभी जो एम्बार्गो चल रहा है तो एम्बार्गो के कारण हम भुगतान नहीं दे पा रहे हैं और विलंब से दे रहे हैं, तो हम आप निवेश ना करें इसमें। ऐसी जानकारी, ऐसी सूचना उसके ऑफिस में ना कभी किसी मैनेजर ने या रीजनल मैनेजर ने या उसके एजेंट ने कभी नहीं दी। मैं इसके धोखे का शिकार हुआ हूं। मैं 2014 में पैसा लगाया और जबकि उसका एम्बार्गो का विवाद या Sahara सेबी का विवाद उससे पहले चल रहा था। भैया, जब आपकी कंपनी में Sahara सेबी का विवाद चल रहा है तो आप दूसरे का पैसा किस आधार पर निवेश ले रहे हो? ये कंपनी अगर कहती है कि हम ईमानदार हैं, जो व्यक्ति लिख रहा है कि हम ईमानदार हैं, तो भैया अगर किसी बैंक पर, और ये सबसे बड़ा धोखा देखिए ऑफिस में क्या करता था आशुतोष जी, मैं इसका भुक्तभोगी हूं और मैं बैंक से जुड़ा हुआ आदमी हूं, दस पंद्रह बीस साल से मैं सारी चीज को जानता हूं कि बैंकों को गाइड कौन करता है, एलआईसी को गाइड कौन करता है, देश में कितने नियामक है। इसके बावजूद मैं इसके चुंगल में फंस गया धोखे से। और इसका एक तरह से मुझ पर दबाव था। एक जमा, एक हमारे आसपास के डिपॉजिटर थे, अब बहुत ही प्रभावशाली आदमी थे, उसका कुछ पैसा था, उन्हीं के कन्विंस पर उसका कुछ इस तरह से समाज में प्रभाव था कि उसकी बातों में मैं आ गया। जबकि उससे पहले हमको कई एजेंटों ने कहा कि आप Sahara में पैसा लगाओ, आपको इतने ही दिन में डबल हो जाएगा। हमने कहा तुम अपनी घर की सारी संपत्ति बेच के लगा दो, जल्दी डबल हो जाएगा, अमीर बन जाना, हमको अमीर बनने की जल्दबाजी नहीं है। और मैंने उस एजेंटों को मतलब यहाँ से वापस भेजा घर पर। जो भी एजेंट हमारे पास आते थे मैं उसको कहता था कि तुम अपनी सारी प्रॉपर्टी मेरे पास रजिस्ट्री करो, फिर उसी हैसियत के हिसाब से मैं तुम्हारी कंपनी में पैसा निवेश करूंगा।
इसकी गारंटी कौन है? तुम्हारा सहारा इंडिया में पैसा लगाएँगे हम, इसकी गारंटी कौन देता है कि पैसा हमारा वापस होगा? नहीं, पूरी दुनिया में हमारा कारोबार चल रहा है, हमने इतना बड़ा जब लैंड प्रॉपर्टी हमारा ये है वो है, ये सारा चीज बोल करके गांव के लोग को बेवकूफ बना करके इसमें पैसा लगाता था। और गांव के सीधे आदमी ये नहीं जानते थे कि ये प्राइवेट कंपनी है। और वहां पर एक चार्ट रखा जाता था ऑफिस में, और हमको भी वो चार्ट दिखाया गया था कि देखिए कि पोस्ट ऑफिस में आपका छह परसेंट इंटरेस्ट है, बैंकों में सात परसेंट इंटरेस्ट है, फलाना बैंक में साढ़े सात परसेंट है, हमारा बैंक में सहारा इंडिया का बैंक में बारह परसेंट इंटरेस्ट है। बैंकों से ये कंपेरिजन करते थे सहारा चिटफंड कंपनी को, और ऐसे करके धोखे में लोगों को उसमें फंसा दिया। और किसी भी जमाकर्ता का पैसा लेने के लिए ये लोग हमेशा रात के बारह बजे भी अगर उसको पता चल जाए सहारा इंडिया के एजेंट को और उसके मैनेजर को, मैनेजर हमको कन्विंस करता था, मैनेजर को पता चला कि मेरे पास कुछ पैसे हैं तो वो दिन रात हमको कॉल करता था, सेक्टर मैनेजर और आरएम भी, कि आप आइए हमारे यहाँ, नहीं तो हम आपके डेरा पर आते हैं। मतलब इस तरह से हमको घेराबंदी हम पर बनाया गया और हमसे पैसे लिए गए। और जब हम पैसा जमा कर रहे थे तो उसके ऑफिस में रोज हंगामा होता था, लोग वहां आत्मदाह करने के लिए तैयार होते थे कि अगर हमारा भुगतान नहीं हुआ तो हम आत्मदाह कर लें। तो हमको डेरा पर बुलाया गया, उसको शक चल गया कि आदमी थोड़ा तेज है, बैंकों में काम भी करता है, इसको अगर थोड़ी सी भनक लग गई तो ये पैसा नहीं जमा करेगा। तो हमारा पैसा लेकर के हमको अपने डेरा पर बुलाया, वहां सारा फार्म फिलअप कराया, चाय नाश्ता पानी ऐसा स्वागत हमारा किया। और जब हमको इसकी सच्चाई पता चली कि भाई इसमें पैसा नहीं मिल रहा है, बहुत सारे लोग हमको बताए, तो हमारा पैर से जमीन सरक गया। और हमारी बेटी की शादी थी और हमने उसको कह करके एक तरह से अनुबंध किया गया, आप हमारा पैसा ले रहे हो, हम सहारा इंडिया को नहीं आपको दे रहे हो, और आपको एक से दो साल के अंतर्गत हमारी शादी लगेगी तो हम आपसे पैसा लेंगे। और ये धूर्त और कमीना, इसके अंदर कोई इंसानियत नहीं है इस कंपनी में काम करने वाले लोगों को, कि ये आदमी को अगर मर भी जाए तो उसके कफन के पैसे के लिए भी सहारा इंडिया कंपनी पैसा देने के लिए तैयार नहीं। इतना धूर्त लोग इसमें काम करते हैं, इतने भ्रष्ट लोग इसमें काम करते हैं जिसकी परिकल्पना नहीं कर सकते। भरा हुआ है सहारा इंडिया परिवार का जितना भी उसका, अभी जो लोग निकल के आए हैं इसके अंदर कहीं ना कहीं थोड़ी सी खुददारी है उसके एजेंडों में, मतलब उसका आत्मा मरा नहीं, इसीलिए वो लोग आज बाहर आकर के सहारा के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और बाकी जो आज भी चमचागिरी कर रहे हैं उन नमक हरामों को ये पता नहीं है कि सहारा इंडिया प्राइवेट कंपनी है, इसने धोखा। आप एक चीज आशुतोष जी देखिए, अभी इसका जो बीमा का काम था, इंश्योरेंस का काम था, सहारा इंश्योरेंस जी।
ये देखिए मंडल साहब, मंडल साहब एक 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 श्री भगवान शर्मा लिख रहे हैं कि ये जो प्राइवेट जो हमारा आरबीआई का आरएनबीसी एक्ट है पांच मई उन्नीस सौ सतासी को लिया गया था।
हाँ।